ओम श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे शनि महाराज जी के बारे में। जय शनि महाराज जी। शनिवार व्रत उद्यापन, शनिवार यानी शनि ग्रह के व्रत उद्यापन। तो इस वीडियो से आप पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे कि शनि व्रत का उद्यापन कैसा करना चाहिए, कब करना चाहिए और व्रत में क्या-क्या दान करना चाहिए। तो जो शनिवार के व्रत रखते हैं वहाँ भी यहाँ वीडियो पूरी देखें। जो व्रत नहीं रखते हैं वे मनुष्य भी, वहाँ लोग भी शनि व्रत का उद्यापन कर सकते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा लाभ होगा। यानी कि उनके जीवन में जो भी कष्ट है, रोग है, विपत्ति है, सब दूर होगी। तो यहाँ वीडियो पूरी देखें और यहाँ उद्यापन यानी कि शनि ग्रह का दान जरूर करें। तो यहाँ मैंने उपाय लिखे हुए हैं और सामग्री भी लिखी है जो दान करने के वस्तु होती है। तो सर्वप्रथम लिखा है मैंने, सूर्योदय से पहले उठे। दूसरा, सूर्योदय के बाद ही स्नान करें। बहुत लोग क्या करते हैं, सूर्योदय सूर्योदय से पहले ही स्नान करते हैं, जो कि गलत है, क्योंकि हमारा शास्त्र कहता है कि जब तक सूर्योदय नहीं होता पहले ही दिन माना जाता है। तो सूर्योदय के समय आप स्नान करें। तीसरा उपाय, सूर्य नारायण को जल चढ़ाइए। बहुत लोगों को कंफ्यूज होता है कि शनि उद्यापन करना तो आज सूर्य देवता की पूजा नहीं करनी है, सूर्य देवता को जल नहीं चढ़ाना है। तो सूर्य क्या है, प्रत्यक्ष देवता है, सूर्य कर्म साक्षी है, तो सूर्य भगवान की पूजा जरूर करनी चाहिए प्रतिदिन। उसके बाद आप माता पिताजी पिताजी हो गए, बड़ों का आशीर्वाद प्राप्त करें। तो सूर्योदय से भी पहले आप स्नान आदि करके माता पिताजी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हो। पांचवा उपाय, घर में गंगा जल छिड़के। घर के मंदिर में धूप दीप प्रज्वलित करें। जो आपका पूजा स्थान है वहाँ पे धूप दीप प्रज्वलित करें। पंच देवता, अपने इष्ट कुल देवता, कुल देवी का ध्यान करें, नवग्रह देवता का ध्यान करें, अन्य देवी देवता का ध्यान करें। मंदिर जरूर जाइए, मंदिर में आप भगवान शिव की पूजा करें, अन्य देवी देवता को धूप दीप प्रज्वलित करें, उनका ध्यान करें।
अगर आप घर में ब्राह्मण देवता बुलाते हो तो ब्राह्मण देवता की कृपा से आप देव पूजा होगी, ऋषि पूजा होगी, यानी कि देवी देवता का ध्यान करा सकते हो, पूजन करा सकते हो, ऋषियों का ध्यान करा सकते हो, अपने इष्ट कुल देवता का ध्यान कर सकते हो, पितरों का ध्यान कर सकते हो आप, और विशेष रूप से नवग्रह देवता की पूजा या ध्यान कर सकते हो आप ब्राह्मण देवता के कृपा से, और विशेष रूप से शनि देवता की पूजा कर सकते हो, उनके जाप का ध्यान कर सकते हो। तो यथाशक्ति जितना हो सकता है तो ब्राह्मण देवता भी आप भी सहयोग करो, तो थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत आप, क्योंकि तेईस हज़ार होते हैं जाप तो एक दिन में मुश्किल है, तो थोड़ा बहुत जितना भी हो सकता है आप शनि ग्रह का जाप करा सकते हो, कर सकते हो। हवन में आहुति दे सकते हो नवग्रह देवता, विशेष रूप से शनि महाराज जी के भी, तो आपके जीवन में भी बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होंगे। तो यहाँ मैंने सामग्री लिखी हुई है जो आप दान करोगे, तो इस तरीके से है कि शाम को दान करते हैं शनि ग्रह का। आप शनि मंदिर में जाके शनि ग्रह का दान के धूप दीप प्रज्वलित करके, वहाँ बरगद का पेड़ होता है, पीपल का पेड़ होता है, आप जल चढ़ा सकते हो, क्योंकि जो पीपल का वृक्ष होता है वो साक्षात भगवान नारायण है, समस्त देवी देवता का वास होता है, तो उसमें आप जल चढ़ा सकते हो धूप दीप प्रज्वलित करके, क्योंकि पीपल का एक ऐसे वृक्ष है मात्र कि जो कभी भी नहीं सोता। तो आप शनि महाराज जी के सामने निकट भी आप धूप दीप प्रज्वलित कर सकते हो, करना है और आपने दान करना है। ये सामग्री आपने शुक्रवार के दिन पहले ही दिन खरीद लेनी है, जैसे कि सरसों का तेल हो गया, लोहा संबंधित वस्तु, आप कढ़ाई हो गई, कुछ भी हो सकता है लोहे संबंधित, कटोरी हो गई, काले तिल हो गए, उड़द चावल हो गए, साबुत उड़द साबुत चावल, यानी कि मतलब टूटे ना हो, तो यहाँ दोनों को मिक्स करके जिसे हम खिचड़ी बोलते हैं, इसमें एक सिक्का रख सकते हो आप। काला छाता हो गया, नीला या काला वस्त्र हो गया, आप कंबल भी दान कर सकते हो। गुड़ हो गया, नारियल हो गया, जो हम सिरपल होता है पानी वाला नारियल, और जूते हो गए। तो आप जो दान करोगे तो आप यहाँ पे नोट नहीं, अगर आपके पास सिक्के हैं जितने भी इक्यावन सिक्के हैं, यानी एक एक के सिक्के हैं, ये दो के भी चलेंगे, ऐसा नहीं आजकल की आप जी एक एक कहाँ से ढूंढेगा। तो इस तरीके से आप एक सौ एक सौ एक कर सकते हो, डेढ़ सौ कर सकते हो, यानी सिक्का हो तो अति उत्तम है।
तो अगर आप यहाँ उपाय करते हो, जो शनि ग्रह का व्रत रखते हैं, शनिदेव का व्रत रखते हैं, तो वो भी उद्यापन कर सकते हो। और जो अन्य है, जो नहीं रखते हैं, शनि ग्रह की महादशा है या जन्म कुंडली में शनि ग्रह कमज़ोर है, तो शनि ग्रह कमज़ोर होते हैं मेष राशि में, यानी कि आपकी जन्म पत्रिका में एक अंक इस तरीके से लिखा होगा, तो एक अंक में शनि बैठे हुए हैं, शनि इस तरीके से लिखे होंगे शनि, तो आपको ज़रूर यहाँ उपाय करना चाहिए, पूजन कराना चाहिए शनि ग्रह का, तो आपके जीवन में जो भी कष्ट है दूर होंगे। क्योंकि शनि एक नायक देवता है, परंतु पाप ग्रह भी है, ठीक है। पाप ग्रह होने के कारण अनेकों प्रकार के कष्ट की प्राप्ति होती है। तो यहाँ वीडियो आपको अच्छी लगे तो शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।